Hello friends, welcome to my channel. आज हम डिज़ाइनर Alia Style Kurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और दो तरह की गोल्डन लेसेस ली है, जिसकी वजह से इसको लगाना बहुत ही इजी हो जाएगा। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। फोर फोल्ड की विड्थ है ट्वेल्व इंच और टॉप पार्ट की लेंथ हमने ली है फिफ्टीन इंच। यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। अब यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। उसके बाद आर्मोल ड्रॉ करेंगे। इस लाइन का हाफ लेना है और बैक का आर्मोल ड्रॉ करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। तो फ्रंट के लिए हम हल्का सा कर्व वी शेप ड्रॉ करेंगे और बैक के लिए राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी ये जो फोल्डेड वाली साइड है, यहाँ से हम पाँच इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे और इसको यहाँ पे तिरछा जोड़ेंगे। और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये फ्रंट का पार्ट आएगा। अभी स्लीव्स की कटिंग करेंगे। इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है।
इस फोर फोल्ड की विड्थ है टेन पॉइंट फाइव इंच और स्लीव्स की लेंथ हमने ली है ट्वेल्व इंच। अभी यहाँ से हम तीन इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे सेवन इंच, इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। हाफ इंच अंदर से हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी बॉटम पार्ट के लिए इस तरह से हमने दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं, एक फ्रंट का है और एक बैक का है। की विड्थ है फोर्टी इंच और ये जो फ्रंट का पार्ट है वो हमने पाँच इंच बड़ा रखा है बैक पार्ट से और बैक पार्ट की जो लेंथ है वो हमने थर्टी फाइव इंच की ली है। तो लेंथ हमें थर्टी फाइव इंच की लेनी है बैक पार्ट के अनुसार और फ्रंट पार्ट सिर्फ हमें पाँच इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो फ्रंट पार्ट हमने फोर्टी इंच का लिया है लेंथ में। अब बैक पार्ट को हम साइड में रखेंगे और ये फ्रंट का पार्ट है, इसको बीच से फोल्ड करके रखेंगे। उसके बाद ये जो ओपन साइड है यहाँ से नीचे की तरफ हम पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। अब हम इसको यहाँ पे तिरछा जोड़ेंगे। अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अभी इसको ओपन करेंगे तो ये इस तरह से दिखाई देगा फ्रंट का बॉटम पार्ट। अभी फ्रंट का टॉप पार्ट भी यहाँ पर रखेंगे।
तो अभी हमें प्लेट्स डालनी है। तो इसके सेंटर पे हम एक निशान लगा लेंगे। अब इस तरह से सेंटर की तरफ मूव करते हुए दोनों साइड में हम प्लेट्स डाल लेंगे और इसका जो साइज़ है वो हम टॉप पार्ट के वेस्ट के बराबर कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसमें प्लेट्स डाल दी है। अभी हम इसको इसके ऊपर उल्टा रख के स्टिच करेंगे। सेंटर से सेंटर को मिलाएंगे और स्टिच करेंगे। तो इसके लिए हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। हमने स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। उसके बाद इस स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ पलट के टॉप स्टिच लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है। अभी सेंटर लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ पर। उसके बाद हमने ये दो तरह की लेसेस ली है। तो जो पतली वाली समोसा लेस है उसको हम इस तरह से सबसे पहले स्टिच करेंगे दोनों साइड में, और उसके बाद इसके बाहर से ये वाली लेस हम स्टिच करेंगे। इससे लेस ब्रॉड हो जाएगी और दिखने में भी सुंदर दिखेगी। तो जो लाइन हमने ड्रॉ की है उसी के साइड से हम दोनों साइड में ये लेस स्टिच करेंगे। इसी तरह से दूसरे साइड में भी स्टिच कर रहे हैं हम। उसके बाद ये कटवर्क लेस है गोल्डन, इसको भी हम स्टिच करेंगे।
तो इस तरह से हमने फ्रंट का पार्ट बना लिया है। अभी हम बैक पार्ट रेडी करेंगे। तो बैक पार्ट का जो बॉटम पार्ट है उसमें हमें प्लेट्स डालनी है और इसको वेस्ट के बराबर कर लेना है। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट में भी प्लेट्स डाल दी है। अभी हम बैक नेक बनाएंगे। तो इसके लिए हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे और अंदर की तरफ डबल फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। अभी हम दोनों पार्ट्स को अटैच करेंगे। तो हमने बैक के दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच करेंगे। तो हमने शोल्डर्स अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स अटैच करेंगे। स्लीव्स के बॉटम में भी हमने लेस को स्टिच किया है। स्लीव्स को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हम इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग करेंगे और बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।